सबसे ज्यादा काम का है पेटल, फूल की पत्तियां, पंखुड़ियां, जो अट्रैक्ट करती हैं अपनी तरफ किसको? <laughs> किसको अट्रैक्ट करती है? इंसेक्ट को अट्रैक्ट करती है, इंसेक्ट को। गलत मत ले जाइए मेरी बात को, है ना। अब फूल खूबसूरत इसलिए नहीं होते कि वो किसी को दिए जाएं गिफ्ट में, ये बात आप याद रखिए। फूल देने के लिए नहीं है, वो अपने लिए खूबसूरत है ताकि pollination में उनकी हेल्प हो सके, इंसेक्ट उन पर अट्रैक्ट हो ताकि उनमें pollination हो जाए। इंसानों ने उसका कुछ दूसरा यूज निकाल लिया, परफ्यूम बनाना स्टार्ट कर दिया उसकी फ्रेग्रेंस का यूज करके, मगर फूल तो इसलिए महकते हैं कि तितलियां उन पर अट्रैक्ट हो और तितलियां उनके pollination में हेल्प करें। हर चीज के पीछे साइंटिफिक रीजन है, हर चीज को गॉड ने बहुत ही फुर्सत से तराशा है। हेलो my dear students, उम्मीद करता हूं कि सभी बेहतर होंगे। और आज हम शुरू करने जा रहे हैं Reproduction का लेक्चर नंबर टू, जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। थंबनेल आप देख चुके हैं, sexual reproduction की शुरुआत आज होने वाली है। लेक्चर नंबर वन में हमने असेक्सुअल Reproduction और Reproduction के बेसिक वेरिएशंस, डीएनए कॉपिंग, जो बहुत कम बच्चों को समझ में आ पाता है because आसान आसान तो सभी पढ़ लेते हैं, तो जिसमें हमने डिस्कस किया था reproduction, importance of reproduction, reproduction का इंडिविजुअल के लिए क्या बेनिफिट है, स्पेशीज के लिए क्या बेनिफिट है, डीएनए कॉपिंग क्या होता है और क्या इसका इंपॉर्टेंस है, वेरिएशन क्या होते हैं, क्या इसका इंपॉर्टेंस है, और असेक्सुअल Reproduction के सारे टाइप फिजन से लेकर vegetative propagation even tissue culture तक हम लास्ट लेक्चर में डिस्कस कर चुके हैं बहुत डीप डिटेल में। तो वो लेक्चर उम्मीद है बहुत अच्छा रहा और ये लेक्चर उससे ज्यादा अच्छा होगा। अभी तक जिन बच्चों ने लेक्चर नंबर वन नहीं देखा है, मेरा सजेशन ये, मेरा व्यूज बढ़ाने के लिए नहीं सजेशन है, आपके लिए सजेशन है कि आप उस लेक्चर को जाके देख सकते हैं, सजेशन है। अदरवाइज आप यहां से भी कंटिन्यू कर सकते हैं, मैं आपको फोर्स क्यों करूंगा। तो आज जो आपको थंबनेल दिखाई दे रहा है बच्चा लोग, sexual reproduction in flowering plants, सिर्फ यही नहीं है, जो longitudinal section, carpel, pistil, pollination सब पढ़ लेते हैं, वही नहीं है। फरमान सर के साथ आज बहुत डीप में हम डिस्कस करने वाले हैं Reproduction इन या sexual reproduction in flowering plant, जिनको एंजियोस्पर्म भी कहते हैं। इसके अलावा हम meiosis और mitosis का पूरा कॉन्सेप्ट जानने वाले हैं cell division के अंदर। सेक्सुअल असेक्सुअल Reproduction के बीच का हम डिफरेंस पढ़ रहे होंगे और बहुत ज्यादा डीप में मैं कुछ नाम लेने वाला हूं। अगर ये नाम आपने पढ़ते टाइम सुने हैं तो आप इस लेक्चर को ज्यादा स्पीड पर या स्किप भी कर सकते हैं, because आपको पूरी जानकारी है। अगर आप जानते हैं कैलिक्स क्या होता है, अगर आप जानते हैं कोरोला क्या होता है, और अगर आप जानते हैं एंड्रोइसियम क्या होता है, और अगर आप जानते हैं जिम्नोइसियम क्या होता है, अगर आप जानते हैं कैमोट्रोपिज्म किस चीज को कहते हैं, mitosis डिवीजन और meiosis डिवीजन क्या होते हैं, तो बेशक मैं आपको फोर्स नहीं करूंगा। इस लेक्चर का मैंने रूट मैप दे दिया है। अगर ये सब आपको आता है तो आप बहुत ही इंटेलिजेंट बच्चे हैं और मुझे लगता है इस छोटे से लेक्चर की आपको कोई जरूरत नहीं है। बट अगर ये टर्म आपने नहीं सुने तो ये लेक्चर आपके लिए दूसरी साइड बहुत बेनिफिशियल हो सकता है, जिसमें मैं डिस्कस कर रहा हूँ बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो CBSE ने कहना चाहिए कि फ्रीक्वेंटली पूछे हैं। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए अब स्टार्ट करेंगे इस इंपॉर्टेंट लेक्चर को। तो आप सभी जानते हैं जो बच्चे रेगुलर लेक्चर देख रहे हैं, मैं हूं आपका मेंटोर फरमान मलिक और ये है आपका ब्यूटीफुल सा प्यारा सा चैनल FM MATHS. तो sexual Reproduction, मैंने कहा था कि सिर्फ हम प्लांट्स के बारे में नहीं पढ़ने वाले हैं। Sexual Reproduction क्या होता है, असेक्सुअल Reproduction के बेसिक में हमने जाना था कि असेक्सुअल Reproduction में क्या होता है कि वो मोनोपेरेंटल होता है, वहां पे सिंगल पेरेंट्स की जरूरत पड़ती है, जहां पे कोई गैमेट नहीं बनता है। गैमेट मैंने बताया था स्पेशल टाइप के सेल्स होते हैं, जर्म सेल्स होते हैं जो कैपेबिलिटी ऑफ डिवीजन रखते हैं, जिनके फ्यूजन से एक नई ऑर्गेनिज्म जन्म ले सकती है, जिस पे हम डिटेल में बात करेंगे आने वाले लेक्चर्स में। तो सबसे पहला जो बेसिक रिक्वायरमेंट है Sexual Reproduction की, it involves the two parent, जैसा कि आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। दो पेरेंट्स चाहिए बच्चों, एक मेल चाहिए और एक फीमेल चाहिए, आप जानते होंगे। अब मेल गैमेट, अब ये जो वर्ड आ रहा है गैमेट, इसके लिए अलग से आपको सीखना होगा बच्चों, बस यही खास कहते हैं और कुछ मैं नहीं पढ़ाता हूं, जो भी एक एक वर्ड आएगा उस पर डिस्कशन करूंगा। तो गैमेट क्या है, क्या होता है गैमेट? तो मेरे हिसाब से गैमेट स्पेशल टाइप के सेल होते हैं, स्पेशल टाइप्स ऑफ सेल। अब इनका डीएनए और इनके अंदर क्रोमोसोम्स हाफ हो जाते हैं, वो हम सब डिस्कस कर रहे होंगे आगे, तो लेक्चर दूसरी डायरेक्शन में डेविएट ना हो जाए। तो gametes are the special type of cells which give rise to the new individual. अगर आपके मैं चीक का सेल ले लूं, गाल का सेल ले लूं एक मेल के, और एक फीमेल के गाल का सेल ले लूं यार, और दोनों का फ्यूजन करा दूं, क्या उससे बच्चा पैदा हो सकता है? क्या उससे कोई न्यू ऑर्गेनिज्म बन सकती है? बिल्कुल नहीं। अगर वहीं पर दूसरी तरफ मैं स्पर्म को अगर किसी फीमेल ओवम से मैं, अ, फ्यूज करा दूं और उसको फेवरेबल कंडीशन के अंदर यानी कि मदर यूटेरस के अंदर रख दिया जाए, तो नरिशमेंट के साथ वहां से न्यू इंडिविजुअल, नई ऑर्गेनिज्म बन जाएगी। तो वही गैमेट है, यानी कि मेल के अंदर स्पर्म को हम गैमेट कह सकते हैं, फीमेल के अंदर हम एग को गैमेट कह सकते हैं। ये स्पेशल टाइप के सेल्स होते हैं, Sexual Reproduction में ये चाहिए ही होंगे, इनके बिना Sexual Reproduction नहीं होगा। अगर मैं मेल हूं तो मेरे अंदर स्पर्म है जो मेरे गैमेट है, अगर फीमेल है तो फीमेल के अंदर ओवम है जो उसका फीमेल गैमेट है। तो gamete are the special types of cell which give rise to the new individual when they fuses with their opposite gamete. तो ये गैमेट की डेफिनेशन, नोटबुक निकाल लीजिए, पेन निकाल लीजिए, हर चीज आपको यार हलवा बनी बनाई नहीं मिलेगी, स्क्रीन पे नहीं मिलेगी। हालांकि मैं कोशिश करता हूं कि पूरा पीपीटी आपको एक एक चीज डिटेल में मिल पाए, जिससे आप स्क्रीनशॉट ले लें और आपके नोट्स भी तैयार हो जाएं। तो नोटबुक और पेन निकाल लीजिए और बिल्कुल अवेयर होके बैठ जाइए कब कौन सी बात इंपॉर्टेंट मैं बता रहा हूंगा।
तो गैमेट आपको पता चल गया, gamete are the special types of cell which give rise to the new individuals when they fuses with their opposite gamete. तो जब ये दोनों फ्यूज कर जाते हैं तो एक पूरा कंप्लीट सेल बनता है। गैमेट कोई कंप्लीट सेल नहीं होता। जैसे हमारे अंदर 46 क्रोमोसोम्स होते हैं, थोड़ा बहुत आपने एट्थ में पढ़ा है तो नंबर का आइडिया तो आपको है। तो हमारे स्पर्म के अंदर 23 होते हैं। अब हैप्लॉइड और डायप्लॉइड की क्या कहानी है, वो पूरा गेम है, आप समझेंगे आगे। और फीमेल के अंदर भी 23 क्रोमोसोम्स होते हैं। जब ये दोनों मिलते हैं तो एक जाइगोट कंप्लीट सेल बन जाता है 46। जाइगोट थोड़ा थोड़ा डेवलप होता है, एम्ब्रायो में कन्वर्ट होता है और एम्ब्रायो से बेबी बन जाता है। लेकिन ये हमारा डिस्कशन का टॉपिक नहीं है। अभी हम सिर्फ इतना जान रहे हैं महज कि what is the meaning of sexual reproduction. तो जब ये फीमेल और मेल गैमेट फ्यूज करते हैं तो एक जाइगोट बनता है। ये जाइगोट गिरो होकर डेवलप हो जाता है न्यू ऑर्गेनिज्म में। तो ये एक बेसिक इवेंट है Sexual Reproduction के अंदर जो देखने को मिलता है। तो sexual reproduction is a type of reproduction, हम ये कह सकते हैं। अगर एग्जाम में आएगा तो लिखेंगे क्या, एग्जाम ओरिएंटेड प्रिपरेशन भी मैं आपको कराता हूं। क्या लिखकर आइएगा बताइए। तो हम ये लिख सकते हैं कि in sexual reproduction there is the requirement of two parents, there is the involvement of fusion of gametes. Okay, अब ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है mitosis एंड meiosis. इसके लिए हमें थोड़ा सा सीखना पड़ेगा बेसिक, थोड़ा सा बेसिक सीखना पड़ेगा। तो बेसिक के लिए हम लोग क्या करते हैं, थोड़ा सा खाली स्पेस यहां पर मैं आपको समझाता हूं। ये कोई मेल है और ये कोई फीमेल है, ठीक हो गई बात। मैं मेल हूं, मेरी बॉडी का कोई भी सेल स्पर्म को छोड़ दीजिए, गैमेट को छोड़कर, मेरी बॉडी का स्पर्म को छोड़कर कोई सा भी सेल, बच्चों आपकी बॉडी का अगर आप फीमेल है तो ओवम को छोड़कर कोई सा भी सेल, मतलब गैमेट को छोड़कर कोई सा भी सेल। क्लास 9 का वो स्टेटमेंट शायद आपको याद होगा, रुडोल्फ वर्चो ने कहा था every cell is arising from pre existing cell. Her cell अपने पुराने या प्री एग्जिस्टिंग सेल से जन्म लेता है। आपकी बॉडी ग्रो इसलिए करती जा रही है क्योंकि आपकी मसल्स के सेल एक दूसरे से डिवाइड करके नए सेल बना रहे हैं। आपकी हड्डियां इसलिए ग्रो कर रही हैं क्योंकि बोन सेल एक दूसरे को डिवाइड करके, अपने आप को डिवाइड करके नए सेल बना रहे हैं। तो ये बॉडी का कोई भी ऑर्डिनरी सेल है गैमेट को छोड़कर, जिसको सोमेटिक सेल कहते हैं। अब आपको ये बात, क्या ये बातें आपने अपने क्लास में पढ़ी हैं? क्या ये बातें, मैं फरमान सर गारंटी में चैलेंज देके कह रहा हूं, क्या ये बातें आपने अपने क्लासरूम में पढ़ी हैं? क्या ये बातें आपने अपनी बुक्स के अंदर पढ़ी हैं? इसका कहीं भी कोई भी आपको टेंथ लेवल पे जिक्र नहीं मिलेगा किताबों में। बट कहानी को शुरू से समझते हैं। तो हमारा कोई सा भी सेल आप ले लीजिए, that is called somatic cell except gamete.
तो मैं चीक सेल ले ले रहा हूं यार, चीक सेल, गाल का सेल मुझे बड़ा पसंद है। तो ये चीक सेल हो गया एक, इसमें न्यूक्लियस होता है, क्रोमेटिन मटेरियल होता है, ये सब आप जानते हैं। तो ये सेल अपने आप को डिवाइड करेगा दो सेल में, आप जानते हैं। तो जब ये दो सेल में डिवाइड करेगा तो ये अपने डीएनए की कॉपी करेगा, और इसके पास 46 क्रोमोसोम्स थे बच्चों। अब 46 क्रोमोसोम्स, अब क्रोमोसोम्स पे भी मैं थोड़ा आपको समझाऊंगा, पहले आप ये समझ लीजिए बस। कहानी थोड़ी लंबी है, कंफ्यूज हो जाता है कि पहले बताया क्या जाए बच्चे को, इतनी सारी नॉलेज, इतनी सारी बातें हैं मन में कि क्या क्या बताऊं, तो बड़ा पेशेंस के साथ आपको सुनना पड़ेगा। तो हमारे गाल के सेल में 46 क्रोमोसोम्स थे, तो उसने अपने सेल ने, ये जो चीक का सेल था, इसने अपने डीएनए को रेप्लिकेट किया, मतलब कॉपी किया और दो सेल बना दिए, और इसके अंदर भी 46 क्रोमोसोम्स चले गए, इसके अंदर भी, क्योंकि उसने फोटोकॉपी क्रिएट कर ली। इस टाइप के डिवीजन को हम mitosis डिवीजन बोलते हैं बच्चों, mitosis. ये हमारी बॉडी के सारे सेल में हो रहा है, सारे एनिमल और सारे ह्यूमन बींग्स के अंदर, सबके अंदर ये होता है, एक्सेप्ट वायरस को छोड़ के mitosis डिवीजन सबके अंदर हो रहा है। अमीबा भी तो, अमीबा जो मैंने लास्ट पढ़ाया था, अपने सेल की कॉपी को करके दो सेल बना रहा था, और उन दो सेल में नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स बराबर होते हैं, मतलब जितने सेल, जितने क्रोमोसोम्स पेरेंट्स सेल के पास थे उतने ही क्रोमोसोम्स डॉटर सेल के पास जाएंगे, यानी कि they share equal DNA, they share equal number of chromosomes to their progeny. इस टाइप के डिवीजन को हम mitosis डिवीजन कहते हैं। ये हमारी पूरी बॉडी के अंदर हो रहा है, मेरी हड्डियों में हो रहा है, मेरे ब्लड में हो रहा है, मेरे नेल्स के अंदर हो रहा है, मेरे हेयर के अंदर हो रहा है, मेरे चीक्स के अंदर हो रहा है, न्यूरॉन्स के अंदर हो रहा है, हर जगह जहां भी सेल डिवाइड कर रहे हैं, सिर्फ गैमेट को छोड़कर। अब गैमेट कैसे, ये फीमेल के अंदर होगी प्रोसेस, ठीक होगी बात। लेकिन मैंने क्या कहा था, मैं थोड़ा सा आपको क्रोमोसोम्स के बारे में समझा देता हूं, डायप्लॉइड और ये हैप्लॉइड वगैरह क्या होता है। क्रोमोसोम्स का ये स्ट्रक्चर है बच्चों, कुछ इस तरीके का आप स्ट्रक्चर मान लीजिए। ये जो बीच वाली ये जो बॉल है इसको सेंट्रोमेयर कहते हैं, सेंट्रोमेयर। और ये जो दो इसकी ब्रांचेस दिख रही हैं आपको, इन ब्रांचेस को क्रोमेटिड कहते हैं। तो इसमें चार ब्रांचेस हैं। अगर मैं चार ब्रांचेस मतलब हमें ऐसे करके बोलना चाहिए दो ब्रांचेस हैं वैसे तो, एक ऐसा और इसमें एक ऐसा होता है, एक आपके मदर का एक आपके फादर का है। यानी कि जब ये दोनों जुड़ जाते हैं, फ्यूजन होता है, तो ये ऐसा बन जाता है। तो ये जो सिंगल ब्रांच वाला जो क्रोमोसोम है, सिंगल ब्रांच वाला, इसको हैप्लॉइड क्रोमोसोम्स कहते हैं, हैप्लॉइड क्रोमोसोम्स। और जब ये दोनों मिलके इस तरीके से डबल ब्रांच बन जाते हैं, इनको डाइप्लॉइड क्रोमोसोम्स कहा जाता है बच्चों, डाइप्लॉइड। क्यों मैं समझा रहा हूं आपको ये, तो हमारे बच्चों को ज्ञान तो है यार, मैं तो ज्ञान बांटना चाह रहा हूं, मैं तो नॉलेज देना चाह रहा हूं, लेक्चर भले ही लंबा हो जाए मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। अब सुनिए काम की बात।
तो काम की बात यह है, जब भी बच्चा कोई बोलता है कि हमारे अंदर 46 क्रोमोसोम्स हैं, अब कोई नॉलेजेबल बच्चा जो होगा ना टेंथ लेवल का, वो कहेगा हमारे अंदर 23 डायप्लॉइड क्रोमोसोम्स हैं और 46 हैप्लॉइड क्रोमोसोम्स हैं। फिर आपका सर वहीं नीचे हो जाएगा, यार ये क्या बात कर रहा है, हमने तो 46 पढ़े, ये तो 23 बता रहा है, लेकिन उसके साथ ये वर्ड ले रहा है डायप्लॉइड, डायप्लॉइड क्या कर रहा है ये, 46 हैप्लॉइड बोल रहा है। तो मैंने कहा सिंगल ब्रांच वाले को हैप्लॉइड बोलते हैं। अब ये कहां से आया, फ्यूज कैसे हुआ, उस पर बात करूंगा अभी, अभी मैं गैमेट की बात पे आया ही नहीं हूं, ठीक है। तो जब ये दोनों का फ्यूजन हो गया, यानी कि जो डबल ब्रांच वाला है इसको हम लोग कहते हैं डाइप्लॉइड क्रोमोसोम, सिंगल ब्रांच वाले को हैप्लॉइड क्रोमोसोम्स। तो बच्चों मैं आपको बताना चाहूंगा, ऐसे वाले यानी कि डाइप्लॉइड गैमेट को छोड़ के बात कर रहा हूं, हमारी हर बॉडी सेल के अंदर cheek cell, bone cell, blood cell, neuron, nephron, जितने भी आपने पढ़े हैं, 23 क्रोमोसोम्स होते हैं। और ये पेयर में है तो मैं ये कह सकता हूं 23 पेयर होते हैं। तो हमारे अंदर 23 डाइप्लॉइड क्रोमोसोम्स होते हैं, 23 डाइप्लॉइड क्रोमोसोम्स। इन्हीं को मैं दूसरे तरीके से बात करूं तो 46, अगर 46 बोलोगे तो आपको ये बोलना पड़ेगा हैप्लॉइड क्रोमोसोम्स होते हैं, 46 हैप्लॉइड क्रोमोसोम्स होते हैं और 23 डाइप्लॉइड क्रोमोसोम्स होते हैं, यानी कि 23 पेयर होते हैं, सिंगल वाले 46 होते हैं। सर ये बता के कर क्या लिया आपने, ये पढ़ा क्यों रहे हो यहाँ पर? फालतू में आपने अच्छा खासा पढ़ा रहे थे, बढ़िया आसान आसान, काहे लेक्चर को इतना लंबा खींच रहे हो, है ना? बात तो सही है भाई, सेक्सुअल को समझना है तो मुझे लगता है कि आधी अधूरी नॉलेज देने से कोई फायदा निकलेगा नहीं। उस टीचर के नाम से मैं अपनी यादों को बनाना चाहता हूं जिसको जाना जाए कि उस इंसान ने एक भी कॉन्सेप्ट छोड़ा नहीं था, एक भी कॉन्सेप्ट, नो हु हल्ला कुछ भी नहीं, बहुत आराम से कॉन्सेप्ट को पढ़ेंगे, बहुत आराम से समझेंगे। लेक्चर भले ही लंबा होगा, हो सकता है आपको नींद आ जाए, मुंह धो लीजिए, है ना, नहीं इतना बुरा तो नहीं है, लेकिन ये थोड़ी सी चीजें टिपिकल है, समझना पड़ेगा। तो फाइनली आपको ये बात समझ में आई कि डाइप्लॉइड क्रोमोसोम्स वो क्रोमोसोम्स होता है जिसके पास 23 या दो ब्रांच होती हैं, दो ब्रांच होती है डाइप्लॉइड में, और हैप्लॉइड में एक ब्रांच होती है। तो हमारे अंदर 46 हैप्लॉइड क्रोमोसोम्स हैं, ये 23 डाइप्लॉइड, बॉडी के हर सेल के अंदर, हर सेल के अंदर। और जब ये अपनी कॉपी करते हैं, जैसे चीक सेल दो चीक सेल बनाएगा, तो ये दोनों चीक सेल डाइप्लॉइड ही होंगे, डाइप्लॉइड, यानी कि 46 क्रोमोसोम्स इसमें थे तो 46 इसमें हो जाएंगे, 46 इसमें, क्योंकि इसने अपनी कॉपी करके आगे भेज दिया। This is called cell division. यही हमारी पूरी बॉडी में हो रहा है एक्सेप्ट गैमेट। अब ये गैमेट क्या है और इस डिवीजन को हम लोग, मैं ये भी नाम बता देता हूं, इस डिवीजन, इस डिवीजन को हम लोग mitosis या माइटोटिक कहते हैं, mitosis या माइटोटिक कहते हैं, ठीक है। अब गैमेट पर आता हूं। ये कोई सेल है, जब इस सेल से हमारा गैमेट बनेगा, ठीक है, और फिर एक गैमेट से दूसरा गैमेट, और इस सेल के अंदर मेरे पास 46 क्रोमोसोम्स हैं, या फिर मैं ये कह लूं कि 23 डाइप्लॉइड क्रोमोसोम्स हैं। तो जब हमारा गैमेट बनेगा तो गैमेट में बनते हैं चार।
अब ध्यान दीजिएगा जरा, कितने सेल बने? चार सेल बने, लेकिन इन चारों सेलों के पास 23 हैप्लॉइड क्रोमोसोम्स होंगे, डाइप्लॉइड नहीं, 23 हैप्लॉइड, 23 हैप्लॉइड, 23 हैप्लॉइड, 23 हैप्लॉइड, यानी कि अब सेल ने गैमेट में आधे क्रोमोसोम्स भेजे, आधे, इसको भी समझाऊंगा, आधे आधे आपकी वाइफ के आएंगे, या अगर आप कोई फीमेल है तो आधे आपके हस्बैंड के आएंगे, तभी तो बच्चे के अंदर फिर 46 हो जाएंगे। अगर आप भी 46 देंगे और फादर भी 46 देंगे, या आप भी 46 देंगे और आपकी वाइफ भी 46 देगा, तो बच्चे के अंदर तो फिर उसके डबल, उनके बच्चों के अंदर उनके डबल, तो पूरी बॉडी में क्रोमोसोम्स ही यानी डीएनए डीएनए हो जाएगा, कोई जगह ही नहीं बचेगी। But number of chromosomes constant रहते हैं, यानी कि मेरे जर्म सेल में या मेरे स्पर्म में सिर्फ 23 हैप्लॉइड क्रोमोसोम्स हैं। मैं अपने ऊपर ही ले लेता हूं, 23 हैप्लॉइड हैं। अब समझाता हूं कहानी को। 23 ये वाले हैं, बाकी सब में पूरे पूरे हैं डेप्लॉइड वाले, लेकिन स्पर्म में 23 हैप्लॉइड है। तो मेरी वाइफ का जो ओवम होगा उसमें भी 23 हैप्लॉइड होंगे। तो जब ये दोनों मिलेंगे तो 23 ऐसा करके जुड़ जाएगी, एक ब्रांच दूसरी ब्रांच से जुड़ जाएगी, और जब जाइगोट बनेगा, जो मैं भी समझा रहा था, ये जो जाइगोट बन रहा है, तो ये स्पर्म से आएंगे 23, 23 ओवम से आएंगे और बच्चे में 46 हो जाएंगे, यानी कि 23 डाइप्लॉइड बन जाएंगे। तो पूरे 46 हैप्लॉइड उस बच्चे के अंदर हो जाएंगे। यानी कि इस डिवीजन में क्या हुआ, ये डिवीजन थोड़ा सा डिफरेंट है पहले वाले से। इस डिवीजन में सेल कॉपी तो कर रहा है और चार कॉपियां बना रहा है, उसमें दो कॉपी बन रही थी, इसमें चार कॉपी बन रही है। उसमें पूरे क्रोमोसोम्स भेज रहा था वो आने वाले सेल में, इसमें आधे क्रोमोसोम्स भेज रहा है, आधे, यानी कि कॉपी तो उसने दो ही बनाई, देखो तो दो की चार कर ली ना, आधे आधे कर दिए उसमें। इस डिवीजन को meiosis डिवीजन कहते हैं, meiosis. और ये meiosis डिवीजन सिर्फ उन ऑर्गेनिज्म में होती है जो sexual Reproduction करते हैं। क्यों? क्योंकि गैमेट्स बनते ही उनके अंदर हैं जो sexual Reproduction करते हैं। तो भैया आधा आधा डीएनए किसमें जाएगा, असेक्सुअल तो करते नहीं है। इसलिए मैं कहता हूं mitosis या mitotic division occur in every organism except virus, but ये जो meiosis है ये उन्हीं ऑर्गेनिज्म में होगा जो sexual Reproduction करते हैं, यानी कि at the time of at the time of formation of gamete, जब हमारे गैमेट्स डिवाइड होके दूसरे गैमेट बनाते हैं, या जो हमारा पहला गैमेट हमारे बॉडी के सेल से बनता है सोमेटिक सेल से, तो वहां पे meiosis डिवीजन होता है और आधा डीएनए हमारा कॉपी होके हमारे स्पर्म में जाएगा। तो अगर मैं मेल हूं तो मेरा स्पर्म पूरा सेल नहीं है क्योंकि उसके पास क्रोमोसोम्स आधे हैं, बाकी मेरी पूरी पूरी बॉडी में हर सेल में, मेरी बॉडी के हर सेल में पूरे 46 क्रोमोसोम्स है भैया, स्पर्म को छोड़ के। और अगर आप कोई फीमेल है तो आपकी पूरी बॉडी के हर सेल में 46 क्रोमोसोम्स हैं, सिर्फ ओवम में 23 हैप्लॉइड है।
क्योंकि 23 हैप्लॉइड आपके, 23 हैप्लॉइड आपके पार्टनर के होंगे at the time of formation of zygote. जब आपकी शादी वादी हो जाएगी, कोई आ, कहना चाहिए जब आपके डॉटर या सन होने का जब भी नंबर आएगा at the time of intercourse, जब आपका स्पर्म या आपका ओवम आपके पार्टनर के स्पर्म या ओवम के साथ फ्यूज करेगा, तब वो 23 23 मिला के 23 डाइप्लॉइड बन जाएंगे, यानी कि 46 क्रोमोसोम्स हो जाएंगे। अब अगर मैं आपसे सवाल पूछूं, CBSE अगर कहे, ठीक है, कि sexual Reproduction यानी कि ह्यूमन बींग्स के अंदर कौन कौन सा cell division होता है, तो हमारे जितने भी सोमेटिक सेल है वहां mitosis तो हो ही रहा है, लेकिन हमारा गैमेट भी है हमारे अंदर, तो हमारे अंदर meiosis यानी कि सेक्सुअली रिप्रोड्यूसिंग ऑर्गेनिज्म के अंदर mitosis भी होता है और meiosis भी होता है। अब आइए, मैं समझता हूं कि ये पूरी कहानी, इतना लंबा डिस्कशन अब आपको समझ में आ गया होगा, तो एक इसका मैं रिकैप कराना चाहता हूं कि पूरी कहानी आपको समझ आ जाए। पूरी कहानी ये रहा, mitosis एंड meiosis, ठीक हो गई बात। Mitosis जिससे बॉडी असेक्सुअल में भी होता है, सेक्सुअल में भी होता है। सेक्सुअल ऑर्गेनिज्म में बॉडी के सोमेटिक सेल्स यानी कि गैमेट को छोड़ के जितने भी सेल है वो डिवाइड करके अपनी एग्जैक्ट कॉपी यानी कि पूरे नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स आगे आने वाले सेल में भेज देते हैं। दो सेल बनते हैं इसमें। Occur in all the organism except virus, अभी बताया था फरमान सर ने, वायरस को छोड़ के सारे ऑर्गेनिज्म में mitosis पाया जाता है, चाहे वो असेक्सुअल हो चाहे वो सेक्सुअल हो। Mitosis को माइटोटिक भी कहते हैं बच्चों, माइटोटिक। यार बस यही तो सीखा है लाइफ में और कुछ नहीं सीखा है। पढ़ाने के अलावा कोई हुनर नहीं आता, पढ़ाने के अलावा कुछ नहीं आता, थोड़ी बहुत शायरी आती है बस। <laughs> ठीक है ना। अच्छा, तो ये सारे काम बस आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए बस, क्योंकि दूसरों से अलग दिखना है, दूसरे टीचर से अलग दिखना है तो अलग तो पढ़ाना पड़ेगा, वरना अदरवाइज आप मुझे देख के अच्छा नहीं बोलेंगे ना, पढ़ के ही तो अच्छा बोलेंगे। Creates all the body somatic cells like blood cell, body के जितने भी सेल हैं वो सारे mitosis से डिवाइड होके बन रहे हैं। इन्वॉल्व वन cell division, सिर्फ एक cell division होता है, दो डॉटर सेल बन जाते हैं और उन दोनों डॉटर सेल में आपस में भी इक्वल नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स होते हैं और पेरेंट से भी इक्वल नंबर ऑफ। देखो प्रोड्यूसेस टू डायप्लॉइड यानी कि टू एन डॉटर सेल, दो डायप्लॉइड सेल बनते हैं। एक ये सेल था, इसके दो हो गए और दोनों मान लो इसके अंदर 23 डायप्लॉइड थे तो इसके अंदर भी 23 डायप्लॉइड आए और इसके अंदर भी 23 डायप्लॉइड आए, क्योंकि यहां पर डीएनए कॉपी करके पूरा पूरा कॉपी बना रहा है। यानी कि हम ये कह सकते हैं अगर कोई सेल है उसके अंदर टू एन क्रोमोसोम्स हैं, टू एन मतलब टू इंटू ट्वेंटी थ्री है ना, ऐसा करके ये कन्वेंशन है, इस तरीके से दिखाया जाता है। तो mitosis में जो दो सेल बनेंगे उसमें भी टू एन होंगे और इस वाले में भी टू एन होंगे, इसलिए यहाँ पे टू एन लिखा गया है बच्चों, ठीक है।
अब जब हमारा गैमेट बनता है तो जिस सेल से गैमेट बना है उसमें टू एन थे, लेकिन हमारे गैमेट में सिर्फ एन होंगे और एन होंगे, यानी कि नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स हाफ हो जाते हैं। एन आपसे आएंगे बाद में at the time of sexual intercourse और एन आपके स्पाउस के होंगे, तो जो आपका बच्चा होगा, जाइगोट होगा, उसमें भी टू एन हो जाएंगे। वरना पता लगे टू एन टू एन अगर आ गए तो बच्चे में फोर एन हो गए, फिर वो आ गए उसके आने वाली जनरेशन में एट एन, उसके आने वाली जनरेशन में सिक्सटीन एन। और दुनिया तो मिलियंस ऑफ ईयर से चल रही है, इंसान तो भैया करोड़ों सालों से अर्थ पे है, तो पूरी बॉडी में तो क्रोमोसोम्स ही क्रोमोसोम्स फैल जाते हैं, क्योंकि हर आने वाली जनरेशन में डबल हो जाता है DNA. But the number of chromosomes remains constant because every parent contribute only half of the chromosomes to its further या नेक्स्ट जनरेशन। ये भी CBSE ने सवाल पूछे थे कि डीएनए कंजर्व कैसे रहता है। In human beings the number of chromosomes conserve, explain कि भैया नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स कंजर्व कैसे रहते हैं। तो मैथमेटिकली दिखाओ बढ़िया बड़े आराम से कि ये बॉडी का कोई सेल है, जब ये स्पर्म बनेगा इससे तो इस ये टू एन थे लेकिन स्पर्म में एन ही जाएंगे। ये कोई फीमेल सेल है, इसमें टू एन थे लेकिन इससे जब उसने अपना ओवम बनाया, हम सिखाते हैं आपको कॉन्सेप्ट बायोलॉजी में भी पूरा मैथ्स अपने स्टाइल में बिल्कुल। ओवम में भी कितने आ गए, एन आ गए, और ये दोनों जब मिले जाइगोट बना, तो जाइगोट में कितने हो गए, टू एन हो गए, यानी कि पेरेंट्स में भी टू एन थे, ये मान लो मदर है, सॉरी <laughs> ये फादर है और ये आपकी मदर है, है ना, तो टू एन टू एन दोनों में थे और बच्चे में भी कितने आ गए, टू एन आ गए। पता लगा दो एन यहां से आते, दो एन यहां से आते, तो बच्चे में चार एन हो जाते, फिर इनके बच्चों में आठ एन हो जाते। मैंने क्या बताया, वही गेम हो जाता, पूरी बॉडी में क्रोमोसोम्स ही क्रोमोसोम्स भर जाते। ये था गेम, समझ में आ गई बात। तो daughter cells are genetically identical, इसमें डॉटर सेल जेनेटिकली आइडेंटिकल होते हैं। वो कहानी आपने सुनी होगी, स्पर्म दो टाइप का होता है, एक्स भी हो सकता है और स्पर्म वाई भी हो सकता है, है ना, क्योंकि वहां पे तेईस जा रहे हैं, बाईस तो सेम होते हैं, शायद आपने पढ़ा ऑटोसोम्स हेटेरोसोम्स, कोई बात नहीं यार, ये भी समझाएंगे, टेंशन मत लो। मतलब कहने का ये है, mitosis से जो भी बनते हैं सेल वो बिल्कुल आइडेंटिकल होते हैं। भैया जब सारे क्रोमोसोम्स उसी में आ गए, सारे सारे क्रोमोसोम्स उसमें आ गए, तो एक जैसे तो होंगे ही ना फिर। हाँ सही कह रहे हैं sir. Creates a human cell with 46 chromosomes, human cell जो भी इससे बनेगा 46 क्रोमोसोम्स होते हैं। अब ये वेन डायग्राम का मतलब क्या है, mitosis और ये meiosis का डिफरेंस है, सिमिलरिटीज ही हैं जो बीच में आ रही है। Occurs in plant and animal, मतलब प्लांट और एनिमल में mitosis भी होता है, meiosis, क्योंकि प्लांट में भी कुछ सेक्सुअल होते हैं ना। Start with a diploid parent cell, ये भी भैया डायप्लॉइड से स्टार्ट होता है और ये भी डायप्लॉइड से स्टार्ट होता है। प्रोड्यूस न्यू सेल, इसमें भी नए सेल बनते हैं, इसमें भी नए सेल बनते हैं। सेल अंडर को डीएनए रेप्लिकेशन, इसमें भी डीएनए कॉपी होता है, इसमें भी डीएनए कॉपी होता है। सेम बेसिक स्टेप, इसमें भी वही स्टेप है, इसमें भी वही स्टेप है। अब meiosis पे आ जाओ भैया।
Occurs only in plant, animal and fungi, सिर्फ प्लांट, एनिमल और फंजाई में होगा। क्रिएट ओनली सेक्स, देखो क्या लिखा है भैया, देख लो जल्दी से, जर्म सेल या सेक्स सेल या स्पर्म सेल या ओवम, सीधे बोल दो गैमेट, जहां पे गैमेट बनते हैं बस ये वहीं पर इन्वॉल्व होता है। Involves the two successive cell division, यहाँ पे दो cell division होते हैं यानी कि चार डॉटर सेल बनते हैं। Produces four haploid and daughter cell लिखा है, चार कहा था ना चार बनेंगे, और लेकिन उनके अंदर नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स कितने होंगे, एन, आधे हो जाएंगे। इसमें कितने थे, two N. Daughter cell are genetically different, daughter cell जो होंगे वो जेनेटिकली डिफरेंट होंगे। इनका मतलब क्या है, देखो जैसे एक स्पर्म बन रहा है, आपने पता है कि 22 हमारे पास सेम होते हैं, 23वां अलग होता है। उस 23वें में क्या होता है, एक एक्स होता है एक वाई, एट्थ क्लास में पढ़ लिया था आपने। तो स्पर्म के अंदर एक्स भी जा सकता है और स्पर्म के अंदर वाई भी जा सकता है। तो एक्स वाला स्पर्म वाई वाले स्पर्म से अलग होगा कि नहीं होगा, ये कहने का उनके मतलब है। एक्स वाला स्पर्म जाता है तो बेबी गर्ल होती है, वाई वाला स्पर्म जाता है बेबी बॉय होता है। सेक्स डिटर्मिनेशन पढ़ा होगा क्लास एट्थ में, कोई बात नहीं है, आगे आने वाले लेक्चरों में तो आएगा ही, तो वहां पे इसको डिटेल में समझा देंगे। ठीक हो गई। Creates a human cell with 23 chromosomes, इससे जो ह्यूमन सेल बनेगा यानी कि गैमेट, फिर बोल दे रहा हूं गैमेट, उसमें सिर्फ 23 क्रोमोसोम्स होंगे। तो आई होप, आई होप, अरे भैया बड़ा मुश्किल पढ़ा रहे हैं सर, तो नहीं यार मुश्किल नहीं पढ़ा रहे हैं, कॉन्सेप्ट क्लियर करा रहे हैं। तो कहने का मतलब यह है, अब मैं मान के चल रहा हूं mitosis और meiosis क्या है वो आपको समझ में आ गया होगा। बहुत जल्दी जल्दी लेक्चर चलेगा, आगे चलते हैं। अब आप जानने के काबिल हो गए हैं असेक्सुअल और सेक्सुअल में Reproduction. कम से कम CBSE ने पिछले 10 सालों में 10 सालों में 4 बार ये सवाल पूछा है। मैंने क्या कहा था, क्वेश्चन भी डिस्कस हम कर रहे होंगे। तो in past 10 years CBSE asked 4 times this question, what is the differences between sexual and asexual reproduction. तो we can write it involve single organism, it involve two organism, या हम सिंग ये भी बोल सकते हैं it is monoparental and it is biparental. No production of gametes. अब गैमेट क्या होता है यार, ये तो पता चल ही चुका है। And male and female gametes are produce. यहाँ पे गैमेट का कोई फ्यूजन नहीं होता, यहाँ पे गैमेट का फ्यूजन होता है और जाइगोट बनता है। It requires only mitotic division, mitotic भी और mitosis कुछ भी कह लो, अभी बताया था। एंड इट रिक्वायर मियोटिक या meiosis कह लो, meiosis या mitosis, वो सिस और टिक लिख सकते हैं आप, देख रहे हैं आप, वहां पे mitosis लिखा था यानी माइटोटिक लिख दिया है, वहां पे meiosis लिखा था यहाँ मियोटिक लिख दिया है। तो सिस को टिक बोल सकते हैं यहाँ पर, आपने इतनी जानकारी तो इकट्ठी कर ली होगी। तो यहाँ पे meiosis भी होता है और माइटोटिक भी होता है, दोनों ही होते हैं। It produces offspring that are identical to the parents. एक अमीबा के बच्चे दूसरे अमीबा के ही तरह तो दिखाई दे रहे थे। क्या आप सारे बहन भाई आपके पेरेंट्स की तरह दिखाई देते हैं? नहीं देते हैं। तो कुछ कैरेक्टर्स तो पेरेंट्स से आते हैं, लेकिन कुछ, क्योंकि भैया दादी के घर वाला डीएनए नानी के घर वाले डीएनए से जब मिलेगा तो नया ही खुरापाती बच्चा बन जाएगा एक। सही बात है कि नहीं बात है? ये मैटरनल सारे दादा दादी पापा बुआ सबका डीएनए फादर के अंदर, और इधर आपकी मदर के अंदर नाना नानी मामू, उधर सबके कैरेक्टर्स दोनों मिल गए, बन गया एक बच्चा। समझ रहे हैं कि नहीं? तो पेरेंट्स के कुछ कैरेक्टर सेम होते भी हैं सेक्सुअल में और कुछ नए कैरेक्टर्स भी डेवलप होते हैं। It occur by budding, fragmentation, sporulation यानी कि स्पोर फॉर्मेशन, पढ़ा दिया था पिछले लेक्चर में। It occur due to pollination and fertilization. ये pollination fertilization की वजह से होता है। fertilization क्या होता है? Fusion of male and female gamete, जानते हो तुम यार, आगे पढ़ेंगे। तो मैं समझता हूं ये तीन नंबर का सवाल मैंने आपको रेडी करा दिया है कि what is the difference between sexual and asexual reproduction. आगे चलेंगे, sexual reproduction in flowering plant. जो थंबनेल डाला हुआ था, जो हेडिंग डाली हुई थी, अब वो शुरू हो रहा है, लेकिन इसमें बहुत बहुत अच्छी बातें बच्चों बताने वाला हूं विद डायग्राम, विद डायग्राम, मजे की बात है। सबसे पहली बात ये जान लो, sexual reproduction in flowering plant, जो फ्लावरिंग प्लांट होते हैं ना, उनको अपन एंजियोस्पर्म भी कहते हैं। एंजियोस्पर्म, जिनमें फ्लावर नहीं होता उनको जिम्नोस्पर्म कहते हैं यार। तो फ्लावर्स जो है, जिन पौधों में फूल आता है, क्या आपको पता है फूल सिर्फ किसी को देने की चीज नहीं है। फूल प्लांट्स का सेक्सुअल यानी कि रिप्रोडक्टिव पार्ट है। फूल के अंदर मेल पार्ट भी होता है, फूल के अंदर फीमेल पार्ट भी होता है। क्या पता है आपको? ये बात पता होगी, एट्थ में पढ़ी है, लेकिन दोबारा पढ़ लेंगे, ठीक है। तो जो फ्लावर है वो प्लांट का रिप्रोडक्टिव पार्ट होते हैं यार, उसके अंदर मेल पार्ट भी होता है, फीमेल पार्ट भी होता है। कुछ फ्लावर ऐसे होते हैं जिनके अंदर सिर्फ एक पार्ट होता है, मेल या फीमेल, यूनिसेक्सुअल कहते हैं उनको। एग्जाम्पल देंगे, CBSE ने कई बार एक नंबर में ये सवाल पूछा था, एक बार आ, कई बार एक नंबर में। तो flowers are the reproductive organs of the plant, it mainly consist of four part. याद कर लो, लिख लो, फ्लावर के अंदर चार पार्ट होते हैं। कितने? चार। सेपल, पेटल, सेपल अपने ज्यादा काम का नहीं है, सबसे ज्यादा काम का है पेटल, फूल की पत्तियां, पंखुड़ियां, जो अट्रैक्ट करती हैं अपनी तरफ। किसको? <laughs> किसको अट्रैक्ट करती है? इंसेक्ट को अट्रैक्ट करती है, इंसेक्ट को। गलत मत ले जाइए मेरी बात को, है ना। अब फूल खूबसूरत इसलिए नहीं होते कि वो किसी को दिए जाएं गिफ्ट में, ये बात आप याद रखिए। फूल देने के लिए नहीं है, वो अपने लिए खूबसूरत है ताकि pollination में उनकी हेल्प हो सके, इंसेक्ट उन पे अट्रैक्ट हो ताकि उनमें pollination हो जाए। इंसानों ने उसका कुछ दूसरा यूज निकाल लिया, परफ्यूम बनाना स्टार्ट कर दिया उसकी फ्रेग्रेंस का यूज करके, मगर फूल तो इसलिए महकते हैं कि तितलियां उन पे अट्रैक्ट हो और तितलियां उनके pollination में हेल्प करें। हर चीज के पीछे साइंटिफिक रीजन है, हर चीज को गॉड ने बहुत ही फुर्सत से तराशा है। ये दुनिया अपने आप में काबिल तारीफ है, इसको देखो।